Hi friends, welcome to Kamla's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं पत्ता गोभी और मटर की बहुत ही गजब की रेसिपी। गाइज, ये सब्ज़ी सबको बहुत पसंद होती है और बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है और सर्दियों की स्पेशल सब्ज़ी होती है। करते हैं स्टार्ट इसको, फटाफट से इसको बना लेते हैं। बहुत ही गजब की बनने वाली है, हर कोई इसको खाना चाहेगा, चाहे कोई भी हो। तो मैंने यहाँ पे मटर को और पत्ता गोभी को कट कर लिया है, पत्ता गोभी को और मटर को छील लिया है। इधर कढ़ाई में तेल डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, आधी छोटी चम्मच राई दाना डालेंगे। बहुत ही गजब का फ्लेवर आता है राई दाना की वजह से। और अब मैंने इसके अंदर तीन कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी है और अच्छे से कर लेंगे फ्राई। साथ में मैंने एक कटा हुआ बड़े साइज़ का प्याज डाल दिया है। काफ़ी अच्छे तरीके से हरी मिर्ची और प्याज दोनों चीज़ों को फ्राई कर लेना है जब तक कि इनका कलर है वो गोल्डन ब्राउन ना आ जाए। उसके साथ मैं पत्ता गोभी भी डाल देती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने यहाँ पे आधा किलो के करीब पत्ता गोभी ली है। और एक बात और है, जो पत्ता गोभी होती है ना, आप वो छोटे बर्तन में बना सकते हो और ज़्यादातर बना सकते हो, ऐसा नहीं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में पत्ता गोभी को कढ़ाई में ऐड किया तो ये बिल्कुल भर गई थी कढ़ाई, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जैसे जैसे पत्ता गोभी पकेगी, फ्राई होगी ना, वैसे वैसे ही अपना पानी रिलीज़ करती जाएगी और बिल्कुल सिकुड़ती जाएगी। तो ये देखना, मैंने यहाँ पे जब इसके अंदर ऐड की थी तो कितनी सारी लग रही थी, ऐसा लग रहा था इतनी नहीं बनेगी, लेकिन कुछ नहीं है, जैसे जैसे पकेगी वैसे वैसे इनकी क्वांटिटी थोड़ी कम होती जाएगी। और साथ में मैंने मटर भी डाल दिए। और पत्ता गोभी को गाइज आप जब भी बनाओ इस तरीके से ही बनाना है, तभी आपकी जो सब्ज़ी है ना वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। इसमें पानी की तो एक बूंद भी नहीं डालनी होती है, क्योंकि पत्ता गोभी के अंदर वैसे ही बहुत सारा पानी होता है। और इसमें मैंने एक कटा हुआ टमाटर भी डाल दिया और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छी बनती है ये सब्ज़ी। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम पे पकाना है। और जब हमें हमें लगे कि पत्ता गोभी फिफ्टी परसेंट तक पक गई है तो इसमें सारे के सारे मसाले डाल देने हैं। और मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। मसालों, मसाले आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ऐड कर सकते हो, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो जितनी आपको सही है। तो बस इस तरीके से मसाले डाल के और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे, क्योंकि हमें इसके अंदर पानी नहीं ऐड करना है। अभी बस जो पत्ता गोभी के अंदर पानी होता है ना, उस पानी में ही ये पत्ता गोभी अच्छे तरीके से पकेगी। तो मैंने यहाँ पे सभी मसाले मिक्स कर दिए हैं। इसके ऊपर लगाएंगे ढक्कन ताकि थोड़ी और पक जाए। तो बस मैंने यहाँ पे एक मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम करके ढक्कन लगा के इसको पकाया। उसके बाद में ढक्कन हटाया और एक छोटी चम्मच के करीब लहसुन का पेस्ट डाल के और अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया। गाइस, लहसुन के बिना तो हर चीज़ ही अधूरी रहती है, टेस्ट में बहुत फ़र्क आ जाता है अगर हम लहसुन नहीं डालते हैं। तो मैंने यहाँ पे लहसुन डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया और बस सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार है। लहसुन का फ्लेवर पूरी सब्ज़ी में आ जाए इसके लिए हमें वापस से इसके ऊपर ढक्कन लगाना है और एक मिनट के लिए गैस का फ्लेम कम ही रखना है और उसके बाद में ढक्कन हटाएंगे और देखना सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इससे ज़्यादा हमें ये सब्ज़ी नहीं पकानी, नहीं तो ये बिल्कुल ही गल जाएगी। और बस तैयार है गाइज आज की हमारी ये बहुत ही स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा शानदार बनने वाली पत्ता गोभी मटर की बहुत ही गजब की सब्ज़ी की रेसिपी। ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया पत्ता और ये देखिए बहुत ही शानदार बनी है। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी, इस बात का मैं दावा करती हूँ। तो ओके फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और इसको अलग बर्तन में निकाल देते हैं। बिल्कुल हमारी बहुत ही गजब की और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी सब्ज़ी यहाँ पे बन के तैयार हुई है। आप एक बार इसको ज़रूर बनाना, बच्चों को बड़ों को सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है ये सब्ज़ी और वास्तव में बनती भी बहुत ही अच्छी है, फटाफट बन जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। और बस छोटी सी बात का अगर ध्यान रखते हैं तो बिल्कुल परफेक्ट पत्ता गोभी की सब्ज़ी हमारी यहाँ पे बन के तैयार होगी। तो बस तैयार है आज की हमारी स्पेशल और चटपटी सी पत्ता गोभी और matar ki sabji की रेसिपी। एक बार ज़रूर ट्राई करना और अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और एक बार इस सीज़न में ये पत्ता गोभी और matar ki sabji एक बार ज़रूर ट्राई करना, मैं इस बात का दावा करती हूँ बहुत ही अच्छी बनेगी। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।